यहाँ हमें two by five divided by one one by two find करना है। तो देखो यहाँ एक नॉर्मल फ्रैक्शन है और यहाँ एक मिक्स फ्रैक्शन है, तो इन दोनों को ऐसे तो हम डिवाइड नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हम इस मिक्स फ्रैक्शन को थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। अब देखो वन वन बाई टू को हम लिख सकते हैं one plus one by two. Mix fraction को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा two by five divided by one plus one by two. अब इसको हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले हम इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लेते हैं। अब देखो यहाँ एक फ्रैक्शन है और यहाँ सिर्फ वन है। अब वन को हम लिख सकते हैं वन बाई वन, तो ये भी फ्रैक्शन बन गया। अब हम इजीली इन दोनों फ्रैक्शन को ऐड कर सकते हैं। अब फ्रैक्शंस को ऐड करने के लिए हमें इनका डिनोमिनेटर सेम करना पड़ेगा, तभी हम ऐड कर सकते हैं। अब डिनोमिनेटर सेम करने के लिए हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो हमें मिलेगा two by five divided by one into two plus one के साथ मल्टीप्लाई होगा वन और डिनोमिनेटर में आ जाएगा वन इंटू टू। अब इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा two by five divided by two plus one by two, तो ये हो जाएगा two by five divided by three by two. अब देखो यहाँ हमें दो फ्रैक्शंस को डिवाइड करना है, तो जब भी हमें दो फ्रैक्शंस को डिवाइड करना होता है तो हम फर्स्ट फ्रैक्शन को ऐसे ही लिख देते हैं। अब डिवाइड के जगह हम करते हैं मल्टीप्लाई और यहाँ आता है सेकेंड फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल। अब थ्री बाई टू का रेसिप्रोकल मतलब इसका उल्टा हो जाएगा टू बाई थ्री। टू नीचे था तो टू ऊपर चला गया और थ्री आ गया नीचे, तो हमें मिल गया two by five into two by three. अब इन दोनों फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करने के लिए हम न्यूमरेटर्स को साथ में मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर्स को साथ में, तो ये होगा two into two by five into three which is equal to four by fifteen. तो इसका आंसर हमें मिल गया four by fifteen. Therefore two by five divided by one one by two हमें मिल गया फोर बाई फिफ्टीन।